आज की हमारी विशेष बातचीत में हमारे सवालों का जवाब देंगे उत्तर प्रदेश की राजनीति में मजबूत दखल रखने वाले श्री AJAM KHAN, जो कि समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता हैं और नगर विकास मंत्री भी हैं। AJAM KHAN साहब, SADHNA NEWS पर बहुत बहुत स्वागत है आपका। AJAM KHAN साहब, आप अक्सर चर्चा में रहते हैं। जिस तरीके से अमेरिका में भारतीय डिप्लोमेट के साथ जो कुछ हुआ, उसके बाद आपने देवयानी को अपने रामपुर से चुनाव लड़ने का न्योता दिया, उसके पीछे कोई खास वजह?
या मुंबई में बम विस्फोट हुए थे और ताज होटल पर हमला हुआ था, आतंकी हमला हुआ था, उसमें हेमंत करकरे की हत्या हुई थी।
जी।
उस वक्त भी हमने इस ख्याल से कि एक बहुत अच्छे इंसान को मार दिया गया है, उनकी विडो से ये अपील की थी कि वो रामपुर से पार्लियामेंट इलेक्शन लड़ें। ऐसा हम इसलिए कहते हैं कि लोगों को जो अच्छा काम करें या जिनको समाज वो मान्यता न देता हो जो जिसके मुस्तहिक हों, तो कम से कम रामपुर से संदेश जाना चाहिए।
जी।
तो उस वक्त भी हमारा जज्बा यही था।
जी।
उनके अपने कारण रहे होंगे कि उन्होंने उसको नहीं माना। उसी तरह देवयानी जी के साथ जो कुछ अमेरिका में हुआ, और मैंने महसूस ये किया कि जिस तरह की नेशनल लेवल पर सपोर्ट होना चाहिए थी राजनीतिक दलों की तरफ से, या जो धार्मिक संगठन भी हैं जो बहुत भारतीयता की बात करते हैं, और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो बहुत आगे बढ़कर अपने आप को चैम्पियन मानते हैं बहुत से इश्यूज़ का, उनमें से किसी ने भी देवयानी जी के साथ होने वाले इस नाखुशगवार वाक़े की वैसी मजम्मत नहीं की, निंदा नहीं की जैसी होना चाहिए थी। हालांकि विचारों के एतबार से जैसा हमने उन्हें पाया अमेरिका में, जब हमारे साथ हमारा पासपोर्ट और इमिग्रेशन फॉर्म लेकर हमें 20 मिनट बहुत टेंशन के माहौल में बैठा कर रखा गया था, तब वो हमसे जब मिलने आई थी तब उन्होंने बहुत वकालत की थी अमेरिका के कानूनों की, और हमें यही समझाने में लगी थी कि इसका बुरा नहीं मानना चाहिए और सर देखिए ये तो वहाँ का कानून है और वहाँ ऐसे ही होता है, इसी तरह से वो लोग पेश आते हैं अपने मेहमानों के साथ। हमने बहुत विरोध किया था उस वक्त, तो हमें अच्छा नहीं लगा था। इसलिए हमने ये भी कहा है कि अगर आपने उस वक्त डिप्लोमेटिक स्तर पर हमारे साथ होने वाले वाक़े को सीरियसली लिया होता तो हो सकता था उनके साथ ये हादसा ना पेश आता।
आप अक्सर विवादों में भी रहते हैं, आखिर क्या वजह है कि लोग कहते हैं कि AJAM KHAN साहब को गुस्सा बहुत आता है?
गुस्सा तो बहुतों को आता है, मेरा गुस्सा देख लिया जाता है और बहुतों का गुस्सा देखा नहीं जाता।
जी।
और मुझे गुस्सा किसी वाजिब बात पर आता है, उन बातों पर गुस्सा आता है जिन पर गुस्सा जिन्हें नहीं आता, वो बेहिस लोग हैं।
मुझे अपने विभाग की गलतियों पर गुस्सा आता है। मुझे कोई कर्मचारी अधिकारी अगर काम चोरी करता है, घूसखोरी करता है, रिश्वत लेता है, बेईमानी करता है, अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म नहीं करता, गुस्सा आता है। अगर कोई शरीफ आदमी किसी क्रिमिनल के हाथों सताया जाता है तो गुस्सा आता है। मेरे यहाँ का राज परिवार अगर मेरे दबे कुछ लोगों के साथ अन्याय करता है तो गुस्सा आता है। किसी अपने व्यक्तिगत कारणों को लेकर मुझे आज तक कभी गुस्सा नहीं आया।
आपका नाम एक निजी टीवी चैनल ने मुजफ्फरनगर दंगों से जोड़कर एक स्टिंग ऑपरेशन के ज़रिए दिखाया, कहा कि उस दौरान आपने प्रशासनिक दखल की।
मैंने अभी तक इस बारे में कहीं अपनी राय का इजहार नहीं किया है। खुद उस चैनल ने बहुत कोशिश की कि आप अपनी सफाई दीजिए, मैंने नहीं दी। दूसरे चैनल्स ने बहुत कोशिश की, अखबारात ने बहुत कोशिश की, क्योंकि इसमें कोई सफाई की बात कहने का मतलब भी शायद ये निकलता हो कि कहीं कोई मेरा इससे लेन देन का रिश्ता है। मैंने बस इतना कहा था कि जब मैं पहली बार वज़ीर हुआ था तब भी मेरा स्तर ये नहीं था, अब तो मैं काफ़ी सीनियर हो गया हूँ, तो मेरे इस तरह से गिरी हुई बात है। मेरे ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लगाना भी बहुत घटिया सोच है। और अगर कोई आ, कोई क्या कहते हैं उसे, क्या शब्द आपने लिया था, आ, क्या होता है जो आप लोग करते हैं, स्टिंग ऑपरेशन।
स्टिंग ऑपरेशन।
अगर स्टिंग ऑपरेशन किसी का हुआ तो उस पुलिस वाले का हुआ, मेरा तो नहीं हुआ। अब पुलिस वाला या कोई भी व्यक्ति कुछ भी कह सकता है मेरे लिए या किसी के लिए, पाबंद तो है नहीं, मैं तो उसके लिए जिम्मेदार नहीं हूँ।
आपकी पार्टी के सपोर्ट से केंद्र में कांग्रेस की सरकार है। यूपीए ने जो है फूड सिक्योरिटी बिल दिया, इस बार लोकपाल भी पारित हुआ। इसके अलावा तमाम और भी ऐसे काम किए जो कि अचीवमेंट भरे थे, लेकिन इसके बावजूद जनता के बीच उनकी छवि बहुत अच्छी नहीं है सरकार की, और इसका दोष कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी पर भी जाता है।
समाजवादी पार्टी पर इस बात का दोष जा सकता है कि इतने दिन सरकार चली और पिछले पाँच साल भी चली, लेकिन समाजवादी पार्टी के पास कोई दूसरा विकल्प नहीं था। अगर समाजवादी पार्टी कांग्रेस पार्टी से या यूपीए से अपनी सपोर्ट वापस लेता पिछली बार भी और इस बार भी, तो जो अगला दल था या जो विचारधारा थी वो फाशिस्टों की विचारधारा थी, भारतीय जनता पार्टी की थी। ऐसा न होने देने के लिए समाजवादी पार्टी ने और हमारे नेता ने इस जहर को पिया है। हम तो हमेशा कहते हैं कि ये जानते हुए कि ये लोग अच्छे नहीं हैं, लेकिन कोई विकल्प नहीं था।
कोई तीसरी ताकत नहीं थी जो सरकार बना सकती होती। अगर कोई तीसरी ताकत या तीसरा मोर्चा इस पोजीशन में होता कि वो सरकार बनाए तो यकीनन हम उसकी मदद करते।
लोकसभा चुनाव में किन मुद्दों को लेकर समाजवादी पार्टी आगे बढ़ेगी?
अगर हम आपको मुद्दे बता देंगे तो हमारे पास क्या रह जाएगा?
जी।
हम किस बात के लिए चुनाव में जाएँगे? अगर हमारे विरोधी आज से हमारा मुद्दा जान जाएँगे तो उसका काउंटर तलाश कर लेंगे।
जी।
हमारे मुद्दे वही होंगे जो एक आम आदमी की भलाई के होंगे और ख़ास तौर से किसानों को, गरीबों को, मज़दूरों को, छात्रों को, नौजवानों को, महिलाओं को, बच्चियों को हमारी जिन्हें शिक्षा की ज़रूरत है उन्हें अट्रैक्ट करने वाले होंगे। किसानों की परेशानी कम से कम हो, इस पर हमेशा हमारे यहाँ काम हुआ है, क्योंकि हम किसान बेस्ड ही हमारी पार्टी है।
किसान बेस्ड आपकी पार्टी है, लेकिन गन्ना किसानों को लेकर जो समस्याएँ खड़ी हुई हैं उस पर कोई
देखिए, गन्ने की समस्या को लोग अगर राजनीति की तराजू में तोलेंगे तो गन्ने के पैदा करने वालों के साथ नाइंसाफ़ी करेंगे। इस वक्त गन्ना किसानों के साथ राजनीति करने वालों ने इतनी ज़्यादती की है कि उन्हें बर्बाद कर दिया है।
जी।
सिर्फ वाहवाही लेने के लिए अखबारों में ख़बर छप जाए और गन्ने काट कर जलाकर एक तस्वीर खिंचाई जाए, इससे गन्ने के किसानों का भला नहीं हुआ, उनका नुकसान हुआ है। हमें बैलेंस कायम करना होगा। हम ये देख रहे हैं कि दुनिया के बाज़ार में शक्कर की क्या कीमत है।
जी।
हमने क्यों शक्कर इंपोर्ट की, हमने क्यों दूसरे खाद्य पदार्थ इंपोर्ट की? हम एक्सपोर्ट करते अगर तो हमारी कीमतें बढ़ती। जब हम इंपोर्ट कर रहे हैं तो ज़ाहिर है कीमत कम होगी। शक्कर कितनी भारी मात्रा में इंपोर्ट की गई, बावजूद इसके कि हिंदुस्तान दुनिया के उन चंद मुल्कों में है जो ज़्यादा और बेहतर शक्कर पैदा करता है। हमें शक्कर भेजना चाहिए थी, हमें शक्कर बेचना चाहिए थी, ना कि हमने शक्कर ख़रीद ली। हम ये भी तो देखें कि हमारा बाज़ार क्या कह रहा है, हमारे यहाँ कितनी शक्कर है, बाहर से आई हुई शक्कर की कीमत क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है, हमारे अपने किसान का कितना गन्ना खड़ा हुआ है, गन्ने के बाद उसकी अगली फसल का क्या होगा।
जो ये कदम तो आपकी सरकार को, ये कदम तो उत्तर प्रदेश की सरकार को भी उठाने चाहिए थे।
ये कदम हम नहीं उठा सकते इसलिए कि हम राज्य हैं, हम राष्ट्र नहीं हैं, हम केंद्र नहीं हैं।
जी। जी।
हमारे पास ये अधिकार नहीं है कि हम अपनी शक्कर को बेच सकें विदेशों में। जो केंद्र सरकार कानून बनाएगी उसे मानना हमारी मजबूरी है। तो ये सारी गलतियां अगर हुई हैं तो केंद्र की तरफ से हुई हैं, राज्य सरकार का इसमें कोई दखल नहीं है।
जी।
अब आप मालिकों की बात सुनेंगे सुनेंगे तो उनकी परेशानी आप सुनेंगे, गन्ना कैसे पेरा जाए ये आप सुनेंगे, किस कीमत पर वो पेराई कर सकते हैं ये आप सुनेंगे, गन्ना किसानों की क्या परेशानियां हैं आप सुनेंगे, गन्ना किसानों को ये आप बताएंगे कि उनके शक, बनी हुई शक्कर को कहाँ ले जाया जाएगा।
तो जो लोग बीच की राजनीति कर रहे हैं दरअसल उन लोगों ने इन सारे परेशानियों को स्टडी ही नहीं किया है।
चलिए, हम चुनावी मुद्दों की बात कर रहे थे, लोकसभा चुनाव की। नरेंद्र मोदी की जो प्रधानमंत्री पद की दावेदारी है उसको किस तरीके से देखते हैं आप?
अब दावेदारी तो कोई भी कर सकते हैं। इस देश में ऐसे साहब भी प्रधानमंत्री रहे हैं जो किसी गांव के प्रधान भी नहीं थे,
जी।
ऐसे भी सज्जन रह चुके हैं। और इस वक्त भी ऐसे ही साहब प्रधानमंत्री हैं जिनकी कोई, कोई इस तरह की कोई चुनावी इमेज नहीं है, तो ब्यूरोक्रेट से यहाँ तक आए हैं। तो हमारा देश तो इस मामले में बहुत फराख दिल है। पंजाब के थे, पाकिस्तान से आए थे, तो वो तो कभी प्रधानी भी नहीं जीते और देश के प्रधान रहे। ये दुर्भाग्य और सौभाग्य भी है हमारे देश का। ऐसे लोग संवैधानिक कुर्सियों पर बैठे हैं जिन पर सीबीआई की जांच अब तक चल रही है, जिन पर हत्या, लूट, कत्ल, इबादतगाह गिराने और खून बहाने का इल्ज़ाम है, अभी फैसला नहीं हुआ है, वो लोग भी संवैधानिक कुर्सियों पर बैठे हैं। तो बहुत बहुत फैली हुई सोच है हमारी, बहुत बड़ा दिल है हमारा।
बहुत गंभीरता से जवाब आपने नहीं दिया नरेंद्र मोदी के सवाल पर।
मैं उन्हें गंभीरता से नहीं लेता,
जी।
इसलिए कि जो उनका पास्ट है वो इतना कलंकित है और इतना खून से नहाया हुआ है कि उनके ये कहने से कि चाय बेचने वाला प्रधानमंत्री बनेगा या देश बेचने वाला बनेगा, इसमें से चुनना है, तो हम शायद ये कहेंगे कि जो मानवता का हत्यारा हो, न वो चाय बेचने वाला हो सकता है, न देश बेचने वाला हो सकता है, इससे बड़ा मुजरिम है।
जी। जी। उत्तर प्रदेश आपका राज्य है, यूपी में इस वक्त बीजेपी बहुत उत्साह में है, आपको लगता है कि आपको सीटों का नुकसान होगा?
वो इससे भी ज़्यादा कूदेंगे तो क्या होगा? बंदर भी बहुत कूदता है लेकिन राजा तो नहीं हो जाता जंगल का।
आपको लगता है आप उनको राजा नहीं बनने देंगे?
राजा तो यहाँ कभी थे ही नहीं। मायावती जी की कृपा से वो राजा हो गए थे एक बार, और उनकी कृपा से मायावती जी हो गई थी। वो तो हमेशा उत्तर प्रदेश में प्यादे ही रहे हैं।
लेकिन इस बार आपको नहीं लगता परिस्थितियां बहुत बदली हुई हैं?
किस बात से?
जिस तरीके से आ, उनके नाम का प्रचार प्रसार चल रहा है, जो भीड़ उनकी रैलियों में देखने को मिल रही है, देश में वो चर्चा में है।
वो तो आप साहेबान की कृपा से चल रही है।
जी।
अगर टेलीविज़न के पर्दे से उन्हें कम कर दीजिए, गर्जना रैली और महागर्जना, ऐसे ऐसे शब्द आप लोग दे रहे हैं जो अकबर आजम के ज़माने में कभी हाथियों को दिए जाते थे उनकी फौज के।
मीडिया भी तो जनता के रिस्पॉन्स को देखकर रिएक्ट करता है।
उनकी सभा होती है तो इस तरह से आप कैमरा लगाते हैं कि लाखों की भीड़ नज़र आती है। हमारे 10-12 लाख भी आपको 10-12 हज़ार नज़र आते हैं।
समाजवादी पार्टी की रैलियों में भी जो है भीड़ देखी गई है, ऐसी बात नहीं है।
नहीं, समाजवादी पार्टी की रैलियों में ही भीड़ देखी गई है उत्तर प्रदेश में, भी नहीं ही।
जी।
बदायूं में हमारी मात्र सभा थी, नेताजी को वहाँ नहीं जाना था, लेकिन अब वो थोड़ा सा दिमाग के साथ साथ दिल से भी काम करने लगे।
जी।
तो अचानक मुख्यमंत्री जी के साथ जहाज़ में बैठ कर चले गए। वो सभा भारतीय जनता पार्टी की रैली से तीन गुना बड़ी थी। जब उनकी हज़ारों में रैली होती है या सभा होती है तो आप लाखों में बताते हैं, जब उनकी सैकड़ों में होती है तब भी आप लाखों में बताते हैं।
लेकिन जिस तरीके से आपकी लेकिन जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में दो साल आपकी सरकार को होने जा रहे हैं, जनता को जितनी अपेक्षा आपकी सरकार से थी, जाहिर तौर पर आप उतना परफॉर्म नहीं कर पाए, क्योंकि वो रिएक्शन जो है कॉमन मासेस के बीच में दिखता है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन की बात हो, दंगों की बात हो, विकास की बात हो और भी तमाम बातें। इसका क्या जवाब है आपके पास?
मेरे ख्याल से तो ये बात सही ही नहीं है। हमारी तकरीबन इस दो साल की सरकार में जितने भी हमारे वायदे थे, मैनिफेस्टो के वायदे, उनमें से ज़्यादातर वायदे हमारे पूरे हुए हैं।
जी। जी। जी।
सबसे बड़ा वादा ये था कि हम जो गरीब आदमी है उसके उसके ऊपर ख़जाने का खर्च करेंगे, पत्थरों पर नहीं करेंगे, अपने नाम और शोहरत के लिए नहीं करेंगे।
जी।
हमारे ख़जाने का ज़्यादा खर्च किसानों के लिए हुआ, उनको मुफ्त पानी देने के लिए, मुफ्त बिजली देने के लिए। और पता नहीं ये बात क्यों आप लोगों को सुनाई नहीं देती और माफ़ करें दिखाई भी नहीं देती कि पाँच बरस बहुजन समाज पार्टी की सरकार में किसान को खाद का कट्टा नहीं मिला।
जी। जी।
सारी खाद, सारी यूरिया और जिस किस्म का भी डीपीए वगैरह होता है वो सारा स्मगल हो गया नेपाल के रास्ते। इस बार कहीं एक आवाज़ भी नहीं उठी कि खाद नहीं है। खाद इतनी मात्रा में था कि खाद का लेने वाला नहीं था, कहीं कोई लाइन नहीं लगी, कहीं कोई पानी की परेशानी नहीं आई। हाँ, एक साल सरकार आने के बाद बिजली की किल्लत ज़रूर हुई थी और वो इसलिए हुई थी कि पचपन हज़ार करोड़ के करीब हम लोग छोड़ कर आए थे उत्तर प्रदेश के ख़जाने में। और क्योंकि हम उस वक्त भी संसाधन समिति के चेयरमैन थे, हमने इस तरह से आमदनी बढ़ाई थी राज्य सरकार की कि किसी गरीब आदमी पर कोई टैक्स नहीं लगा था और एक खबर भी इस तरह की नहीं छपी थी। वो पैसा कहाँ चला गया मालूम ही नहीं, कितना कर्जदार बिजली विभाग हो गया। उस सारे कर्जे को उतारने में हमें एक साल लगा और किसी हद तक हमने बिजली की व्यवस्था को ठीक किया है। इस एक साल में कहीं से भी आवाज़ नहीं आई है बिजली के क्राइसिस की।
जी।
किसान को पानी के लिए बिजली मिल रही है, उसके खेत को मिल रही है, उसकी कुटिया को मिल रही है, शहरों को बिजली मिल रही है। हाँ, बस एक ही सवाल आपके पास है जिसको लेकर आप पूरे उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर सवाल उठा सकते हैं और उठाते हैं, और वो मुजफ्फरनगर है।
नहीं, इसके अलावा भी कई दंगे हुए जो चर्चा में बेशक नहीं है, लेकिन दंगे तो
देखिए, वो दंगे नहीं हैं, वो फाशिस्टों का उपद्रव है।
जी।
माहौल ख़राब करने की कोशिश है, बहुत कोशिश की माहौल ख़राब करने की। सरकार का क्या काम है? सरकार का काम है अगर कोई शख्स अपने हाथ में कानून लेता है तो सरकार उस हाथ को कानून हाथ में लेने से रोकेगी, और अगर फिर भी नहीं रुकता है तो उस हाथ को सज़ा देगी। कौन कहाँ से लाकानूनियत कर देगा इसके लिए कोई आला दुनिया में नहीं बना है, लेकिन कहीं पर लॉलेसनेस हो जाए उस वक्त सरकार की नीयत क्या है। समाजवादी पार्टी की जब भी सरकार बनती है तब माहौल ख़राब करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग, बहुजन समाज पार्टी के लोग, और उन कमज़ोर और दबे हुए लोगों में जिनसे ये सरकार आती है उनको ये समझाने की कोशिश करते हैं कि देखो ये तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सके।
आपकी पार्टी मुसलमानों का तुष्टीकरण करती है, ये बड़े आरोप हैं जो बार-बार आपकी पार्टी पे हाल के दिनों में लगते हैं।
बहुत कमज़ोर हैं मुसलमान, बहुत बेचारे हैं, बड़े लाचार हैं,
जी।
और इतने लाचार हैं कि उनकी जितनी भी मदद की जाए वो कम है।
जी।
अगर हिंदुस्तान में रहने वाला एक व्यक्ति भी ये चाहता है कि हिंदुस्तान की ज़मीन पर रहने वाला मुसलमान एक बोझ बनकर रहे, तो मेरे ख्याल से ये उसकी सोच राष्ट्रीयता की सोच नहीं है।
जी।
एक बटा पाँच आबादी हिंदुस्तान की अगर नंगी रहेगी, भूखी रहेगी, अनपढ़ जाहिल रहेगी, तो ये कहाँ से देश का भला होगा।
जी।
अगर समाजवादी पार्टी पिछड़ों को, दलितों को, ज़रूरतमंद अगड़ों को और मुसलमानों को उनके शैक्षिक हालात, उनके सामाजिक हालात बेहतर करना चाहती है तो इसमें कहाँ गलती है।
जी।
यही तो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट कहती है कि आज के दिन, यानी अब से सात बरस पहले इस रिपोर्ट में कहा,
जी।
मुसलमानों के, अल्पसंख्यकों के नहीं, मुसलमानों की शैक्षिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति दलितों से भी ज़्यादा बदतर है। तो जिनकी स्थिति दलितों से भी ज़्यादा बदतर है, आप उनकी कोई मदद नहीं करेंगे, और मदद करेंगे तो उसे तुष्टिकरण कहेंगे।
जी।
सरहदें तो खुली हुई थीं सैंतालीस में, जा सकते थे पाकिस्तान, क्यों नहीं गए? क्योंकि ये उनका वतन था, क्योंकि वो यहाँ रहना चाहते थे, क्योंकि यहीं के लिए वो पैदा हुए थे और यहीं मरना चाहते थे। क्या ये सज़ा है उसकी? अपने वतन में रुकटीकरण का चैंपियन साबित कर दिया। ऐसे लोग जो प्रधानमंत्री होने का ख्वाब देख रहे हैं, एक ज़माना वो था जिन्होंने स्टेट स्पॉन्सर्ड दंगे कराए थे, मुसलमानों का कत्लेआम कराया।
आप जिनको स्टेट स्पॉन्सर्ड कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट उनको कई बार जो है एक तरीके से उन पर लगे आरोपों को खारिज कर चुका है।
ऐसा बिल्कुल नहीं है।
जी।
उन पर आज भी बहुत सी जांचें चल रही हैं, आज भी बहुत से मुकदमे चल रहे हैं। किस इशू पर कहा है वो इशू देखिए आप।
सबूतों के अभाव में।
आपकी पार्टी के ऊपर जो गवर्नेंस है उसके ऊपर आम जनता के बीच एक परसेप्शन है कि समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में सिर्फ मुसलमानों का तुष्टिकरण करे, तमाम योजनाएं उनके लिए लेकर आते हैं जिसको जिसको लेकर लोग रिएक्शन में हैं।
ऐसा नहीं है। नरेंद्र मोदी जी टोपी ओढ़ें तो सेकुलर, फेंक दें तो सेकुलर।
जी। जी।
अब तो उनका तुष्टिकरण का ये आलम हो गया है कि उन्हें मक्का मदीना भी पसंद आने लगा है, बस कलमा पढ़ना रह गया है।
जी। आपने स्वीकार कर लिया वो वो सेकुलर हैं।
बाकी दाढ़ी, टोपी, चादर मौलवियाना शक्ल इख्तियार कर ली है उन्होंने और गलत बयानी कर रहे हैं,
जी।
उसे दुनिया की सबसे बड़ी भीड़ बता रहे हैं। गलत है। दुनिया का सबसे बड़ा जमावड़ा जिस शब्द का उन्होंने इस्तेमाल किया था वो अगर कभी हुआ था तो वो इलाहाबाद में हुआ था, महाकुंभ में।
जी।
कुंभ याद नहीं रहा। यह है तुष्टिकरण, यह धोखा देना, यह फाशिस्टों का तरीका। तो हम आपसे यही निवेदन करेंगे कि आप कम से कम हमारी पार्टी का मैनिफेस्टो पढ़ लें।
जी।
हमें वोट ही इस बात का मिला था, दूसरे राजनीतिक दलों को उस वक्त हमारे मैनिफेस्टो का विरोध करना चाहिए था। उन्हें जनता से ये कहना चाहिए था कि इस तरह के मैनिफेस्टो वाले को वोट न दें। या तो उनकी किसी ने सुनी नहीं या उनकी बात मानी नहीं गई।
चलिए वो वो वोटों की बात हो रही है।
आज जो भी कुछ है, अगर कोई भी स्कीम है, क्या कर रहे हैं मुसलमानों के लिए?
चलिए चार राज्यों की
सिर्फ मुसलमान बच्चियों को पढ़ाई के लिए पैसा दे दिया जा रहा है इतना कि वो बच्ची बीए या इंटरमीडिएट कर लें, इतना भी हक नहीं है ख़जाने पर।
जी। दंगों के बाद ये कहा जा रहा था कि समाजवादी पार्टी के साथ से मुसलमान छिटक रहे हैं। आप आप आपको कितना दम लगता है इस बात में?
नहीं, मैंने कहा ना मुजफ्फरनगर के आठ गांव,
जी।
हम वहाँ के हालात पर कोई बहस इसलिए नहीं करेंगे कि हमारी बहस से उनको नुकसान हो सकता है।
जी।
हम वहाँ से दूर रहे, हम उनको देखने नहीं गए, उनसे मिलने नहीं गए, लेकिन जो कुछ कर सकते थे उनके आंसू पोंछने के लिए वो हमने कोई उसमें कसर नहीं रखी है। और जो कुछ आपको सुनने को मिलता है तथ्य उससे बहुत परे।
चार राज्यों में विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी का कहीं कोई वजूद दिखाई नहीं पड़ा।
हमारा पहले भी कोई वजूद वहाँ नहीं था, अब भी नहीं है अगर, तो हमें उसका कोई शिकवा नहीं है, हमें कोई उसकी फिक्रमंदी नहीं है। हमारा ज़्यादा काम उत्तर प्रदेश में था, आज भी उत्तर प्रदेश में है। हमने चौथी बार सरकार बनाई है और इतने बहुमत से आज तक बावन के बाद किसी ने इतने बड़े बहुमत से सरकार नहीं बनाई, इवन कांग्रेस ने भी नहीं बनाई।
लेकिन अब उस बहुमत पर सवाल उठ सकता है जिस तरीके से आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की राजनीति में अपनी दखल बढ़ाई है। साफ सुथरे लोगों को, ऐसे नेताओं को लोग पसंद कर रहे हैं जो भ्रष्टाचार का विरोध करें। आपकी पार्टी ने तो लोकपाल बिल का जो है पार्लियामेंट में विरोध किया।
लोकपाल बिल का जिस लिए विरोध किया है वो कारण भी सामने आ जाएंगे।
जी।
अगर सुप्रीम कोर्ट के जज साहब कानून के दायरे में आ सकते हैं।
जी।
तो लोकपाल के बाद बहुत से लोग जो उस ख़तरे को महसूस कर रहे हैं, वो आते हुए नज़र आएंगे आपको। हम बहुत सी चीज़ें कह नहीं सकते आपसे, और ख़ास तौर से कैमरे के सामने नहीं कह सकते, लेकिन उसके नतीजे तो बहुत अच्छे होने वाले नहीं हैं।
जी। जी। जिस तरीके से आम आदमी पार्टी का वर्चस्व बढ़ा है, आपको नहीं लगता कि आने वाले चुनाव में आपकी पार्टी को, बसपा को या और तमाम पार्टियों को दिक्कत आएगी? क्योंकि लोग नए प्रकार के नेताओं को पसंद कर रहे हैं जिनके ऊपर, जिनकी छवि बेदाग हो और भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन दे सके, ऐसे लोगों को लोग पसंद कर रहे हैं।
दिल्ली ने ये साबित किया है कि वो भ्रष्टाचार को पसंद नहीं करते, बेईमानी को पसंद नहीं करते।
जी।
और बेईमानी की मूल भावना यही है कि जो आदमी अपनी दुकान पर बैठकर डंडी मारकर तोल रहा है, डंडी मारकर बेच रहा है, वो जब ख़रीदता है तो ये चाहता है कि ये बेच, मेरे साथ बेचने वाला डंडी ना मारे।
जी।
दफ्तर में बैठकर रिश्वत लेने वाला भी जब बिजली का बिल जमा करने जाता है तो ये उम्मीद करता है कि ये पूरे पैसे मुझे वापस कर दे। इंसान बुनियादी तौर पर ईमानदारी को पसंद करता है, वो ख़ुद ईमानदार हो या ना हो, लेकिन दूसरे से ईमानदारी की उम्मीद करता है।
या ना।
इसी में एक अच्छाई की उम्मीद बाकी है जिसका परिचय दिल्ली ने दिया है। लोग ये कहते हैं जिसका दिल्ली उसका देश। अभी ये तो नहीं कह सकते हम कि आम आदमी पार्टी का देश हो जाएगा, लेकिन ये ज़रूर कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस का देश नहीं होने वाला है।
तो फिर आप किसके समर्थन से फिर सरकार बनाएंगे केंद्र में?
तीसरे मोर्चे
आपको लगता है कोई तीसरे मोर्चे का, तीसरे मोर्चे हर बार लोकसभा के चुनाव आते हैं, अक्सर सुनती हूँ तीस, तीसरा मोर्चा, तीसरा मोर्चा, पर इतना वजूद दिखाई नहीं।
बना चुका है तीसरा मोर्चा सरकार, दो बार बना चुका है सरकार।
जी। तो आपको उम्मीद है, आपको लगता है मुलायम सिंह जी प्रधानमंत्री बनेंगे?
अब उसका नाम कुछ भी रहा हो, उसका नाम और कौन बनेगा?
जी।
जननायक अगर कोई है पूरा हिंदुस्तान में इस वक्त तो वो मुलायम सिंह यादव है। उनके अलावा इतना बड़ा जननायक कोई दूसरा नहीं है। जो दूसरे राज्य हैं उनकी तादाद, उनकी आबादी आप देख लीजिए, उनके चुने हुए मेंबरान की तादाद देख लीजिए, आप उत्तर प्रदेश को देखिए आप, तो जननायक तो मुलायम सिंह ही हैं, उनके अलावा कोई नहीं है। और तीसरे मोर्चे में जो स्थान उन्हें मिला था वो भी बीच की ही कुर्सी का मिला था।
चलिए अब चलते चलते एक आखिरी सवाल आपसे, उत्तर प्रदेश में जो आपकी सरकार का कार्यकाल चल रहा है, इन दो सालों के कार्यकाल को किस तरीके से आंकेंगे आप?
बहुत अच्छा आंकेंगे। जिस दिन हम ये सोचेंगे कि ये कार्यकाल गलत है, उस दिन हम सरकार से हट जाएंगे।
जी।
चुनौतियाँ आई हैं, सवाल आए हैं, परेशानियाँ आई हैं, लेकिन उसका मुकाबला किया है हमने, उससे भागे नहीं हैं।
जी।
और और ज़्यादा परेशानी आ सकती हैं पार्लियामेंट चुनाव से पहले, और ज़्यादा माहौल ख़राब करने की लोग कोशिश कर सकते हैं। उस पर आज से भी नज़र है, आइंदा भी रहेगी।
तो उत्तर प्रदेश की राजनीति और लोकसभा चुनाव के साथ साथ तमाम तात्कालिक प्रश्नों का श्री AJAM KHAN साहब ने हमें जवाब दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।